आज हम लोग समझेंगे एंटी Markownikoff's rule. तो ये जो रूल है ये खराश ने दिया था। इसने कहा था कि आप किसी भी अनसिमेट्रिकल एल्कीन, यानी ऐसा एल्कीन जिसके डबल बॉन्ड के दोनों साइड पे same number of carbons present नहीं होते, उसकी रिएक्शन जब आप करवाओगे in the presence of peroxide, तो रिएक्टेंट का पॉजिटिव पार्ट डबल बॉन्ड के उस कार्बन पर अटैक करेगा जहाँ पे हाइड्रोजन कम नंबर में हो, और नेगेटिव पार्ट उस कार्बन पर अटैक करेगा जहाँ हाइड्रोजन ज़्यादा नंबर में हो। तो मेरे पास एक अनसिमेट्रिकल एल्कीन है, इसकी रिएक्शन जब मैं एच बी आर के साथ कराऊंगी in the presence of peroxide, तो एच बी आर ब्रेक होके एच पे आएगा पॉजिटिव चार्ज, बी आर पे आएगा नेगेटिव चार्ज। अब इस रूल के अकॉर्डिंग पॉजिटिव पार्ट वहाँ अटैक करेगा जहाँ हाइड्रोजन कम नंबर में हो, और नेगेटिव पार्ट वहाँ अटैक करेगा जहाँ हाइड्रोजन ज़्यादा नंबर में हो। इसलिए यहाँ पे सी के साथ तो अटैच हो गया हाइड्रोजन और सी एच टू के साथ हो गया बी आर और डबल बॉन्ड सिंगल बॉन्ड में कन्वर्ट हो गया।